करें स्टार्ट आज हम सबसे पहले GST करेंगे है ना सबसे पहले GST करेंगे और फिर GST से related question करेंगे फिर पीपी वाला जो रिवेल्यूएशन आफ एसेट्स लाइबिलिटी वटेबर है उसको देखेंगे हम ठीक है तो सर कौन सा कोश्चन बताया 19 कोश्चन नमबर और पार्टनर्शिप भी देख लेंगे आज हाला कि पार्टनर्शिप का कोश्चन एक्जाम में आता नहीं है तब भी देख लेंगे कौन सा कोश्चन नमबर था 17 यही है मुझे यह भी कराना था और यह क्यों कराना था मुझे क्यों कि यह था पार्टनर्शिप चलों कर लेंगे चलिए थोड़ा सा रीकॉल कर लेते हैं सर सर जी एस्टी क्या बताया था जी एस्टी दो तरीके के हो सकते हैं एक हो सकता है आपका इन्पुट एक हो सकता है आउट्पूट ठीक है अब इन्पूट का मतलब एसिट हमारा पैसा है हमें लेना है आउट्पूट का मतलब लाइबलिटी हमें देना है पैसा इन्पूट की हम अगर बात करें तो इसके अंदर भी बेसिकली तीन यूटी जी अस्ट को हम छोड़के चल रहें ठीक है ना सी जी अस्ट आजाएगा और क्या आजाएगा एस जी अस्ट और एक आजाएगा आई जी एस्ट अगर हम output की बात करते हैं तो output में exactly same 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 यही आ जाएंगे तो यह हमारे कुछ GST के नाम है जिस नाम को हमने अच्छे से explain कर लिया था GST के basic theory वाले lecture के अंदर जिस student जो बच्चे नए है तो पहले वो lecture देख लें देखने के बाद फिर आगे करेंगे आयान का कहना है सर आठ में sound नहीं है GST के आठ में sound नहीं होगा agree फिर बाद में मैंने अगली क्लास में GST करा है था अगली में चेक करेंगे तो उसमें proper sound वगरा सब चीज़े मिलेंगी अब ठीक है कृष्णा मैं जो भी लॉंग वीडियो है मैं उसको manage कर देता हूं आज पूरा ना देखके खुद अच्छे से छोटे adjustment के अलग वीडियो कर देता हूं और questions के question number भी डिलवा देता हूं ताकि आपको आसानी होके कौन से questions आपको देखने है कौन से नहीं देखने है आपको यह कल ओके होके मिल जाएगा यहां तक clear सभी को ठीक है अब कहानी थोड़ा आगे लेके चलते हैं सर एक है cgst और एक है sgst ठीक है और एक है igst सेम इधर भी cgst sgst igst अलग अलग नाम हो है ना एक सकेंड अब सर आप मुझे एक बात बताईए, बड़ी सिम्पल सी बात है, किसका पैसा किस पे जाता है, इसका पैसा कौन लेगा, इसका पैसा सेंटर, यानि सेंटर में हमारे परधान मंतरी, इसका पैसा स्टेट, यानि कौन, बताओ स्टेट में, दिल्ली हैं तो केजरी बाल जी, केजरी, और इसका पैसा कौन लेता है, बताओ, ये भी सेंटर, लेकिन आपको अच्छे से अगर थोड़ा याद हो, तो इसमें दोनों का पैसा फस गया था, जब एक राज्य से दूसरे ये डिस्टी, डिस्प्यूटेवल अमाउंट है, और इस पैसे को, IGST को सेंटर गर्वर्मेंट ने का भया, हम स्ट्रीट को भी दे देंगे, चिंता मत करो, ठीक है, सर, यहाँ पे हम बात करते हैं, आउटपुट, और यहाँ पे बात कर लेते हैं, हम इनपुट, अगर हम आ तो इनपुट में हमें पैसे क्या करना है, बताओ, इनपुट में हमें पैसा सरकार से लेना है, और आउटपुट में हमें देना है, यह मैं उल्टा कर देता हूं, इनपुट इदर कर देता हूं, आउटपुट इदर कर देता हूं, क्योंकि पहले लेना जल्दी समझ में आ प्रुटे भाई सब आप हमेशा लेट आते हो क्या चक्क कर रहा है तो थोड़ी इसकी दूरी बढ़ा देते हैं अब ठीक है अब इसका पैसा जो है यह पैसा इंपुट का मतलब क्या है पैसा देना है या लेना है लेना है और आउर्पुट का मतलब क्या है पैसा देना है एक सिंपल अंडेसेंडिंग डेवलप कर लेते हैं अब मुझे बताईएगा आप जैसे मान लेते हैं यह सौ है और इसको मान लिया जाए एक सो पचास है तो बताओ क्या करें अब हमें पचास गवर्मेंट को देने होंगे यह हमारा क्रेडिट था और यह तो इसका मतलब नेट लाइबिलिटी मेरा पचास रुपे सरकार को देना है हम जर्नल एंट्री पता है कैसे करेंगे इसकी वैसे आएगा नहीं पेपर में लेकिन आपको पता होना चाहिए यह हमारा पैसा लेना है हमारे लिए एसेट होता है तो अब हो जाएगा जी एस्टी सी जी एस्टी क्रेडिट हो जाएगा और यह हो जाएगा डेबिट हमारा लाइबिलिटी था सी जी एस्टी डेबिट हो जाएगा यह वाला हो जाएगा आउट्पुट और यह वाला हो जाएगा सेट अप कर रहे हैं इसे बोलते हैं सेट अफ करना दैट इस सौ सो सेट अफ हो गया यह 2 नहीं लगाए मैंने जनल इंट्री में और बाकी 50 देने हैं तो कौन से पैसे देने हैं 50 रुपए इसको तो हमारा आ जाएगा आउटपुट cgst to bank देखिए पहले हम set off करेंगे यानि इसका इस्तमाल करेंगे assets है debit होगा इस्तमाल करेंगे तो credit करना पड़ेगा liability है इसका भी इस्तमाल कर रहे है liability है credit है तो इस्तमाल करेंगे debit होगा तो debit credit करके last में final payment हमने कर दिया यहां तक समझ में आया है चलिए आगे बढ़ते हैं और भी मैं छोटे छोटे question पूछता जाऊँगा पचास रुपए जो की हमें पता है कहां दिखाना है balance sheet के liability है ठीक है अगर मान लो मैंने इसको लिखा पांसो और इसको लिखा मैंने 300 अब इसका मतलब क्या समझे है तो सर इसका मतलब है हमें सरकार से लेना है अगर आपको ऐसे situation मिलती है जहां पे के आपके 500 रुपए लेने वाले हैं यानि input वाले हैं और 300 रुपए आउटूट वाले हैं तो ऐसे situation में 200 रुपए और लेने हैं तो हमें 200 रुपए balance sheet के asset side में दिखाना होगा ऐसा मनहीं करना कि हम 300 दिखा देंगे liability में और 200 दिखा देंगे assets में ऐसा नहीं net करके दिखाना होगा ठीक है चलिए अब यहां आते हैं मान लिजिए यह है वैसे हला कि हमेशा याद रखिएगा क्योंकि यह हमेशा आधा आधा होता है तो जर्नली अकेला आपको यह नहीं दिखेगा इसके साथ यह भी दिखेगा और same amount ही दिखेगा आपको ऐसे situation में अब हमारे पास 200 रुपए हमारे पास बचेंगे और 200 रुपए किस चीज के बचेंगे हमारे पास CGST के भी बचेंगे और SGST तो दोनों amount को assets में दिखाएंगे लेकिन assets में दिखाएंगे इन्पुट के नाम से या आउटपुट के नाम से इन्पुट क्यूंकि हमारे पास बच रहा है दुकानदार के पास बच रहा थे that is assets और assets हमारा क्या होता है यह होता है assets यह input यह asset है ठीक है तो आप क्या करोगे ऐसे situation में asset side में आप CGST भी दिखा दोगे input और asset side में SGST भी दिखा दोगे input clear यानि हम CGST को CGST से SGST को SGST से माइनस प्लस करके फिर net दिखाते है चलिए और थोड़ा आगे बढ़ते हैं मान लेते हैं यह 800 है मान लेते हैं और यह मान लेते हैं 900 है अब यहां पर कहानी यह आई कि हमें यहां पर कितने Roatri Nains है कि दो सो रूपे इसके लेने हैं दो से इसकी लेने लेकिन 100 रूपे इसके देना है है जाना तो अब हमें देना है तो सरकार अब सबसे पहले पैसा होता किसके पास है कुछ क्या करेंगे भीया सेंटर गवर्मेंट के बचा हुआ है लेकिन 200 ना बचा के कितना बचाओगे अब आप 100 रुपय बचाओगे यानि अगर IGST नेगिटिव आ जाए तो हम नौक आफ कर सकते हैं इसको ठीक है चलिए कि सपोस्पोस करिए यह कि 1100 हो तो इसका मतलब क्या होगा यह 200 लेना है यह 200 लेना है और यह 300 यह नेगिटिव है तो अब पहले हम सेंटर सेंटर को देख लेते हैं तो सेंटर में यहां से 200 रुपय नौक आफ हो जाएगा यानि हमारे पास यह तो 0 बचे अभी भी यह स्टिल हमारे पास 100 किसमे है माइनस है ना या प्लस है माइनस है तो अब हम इससे को इससे भी नौक आफ कर देंगे अब हमारा यह 100 बचेगा यानि IGST का पैसा तो दोनों का ही होता है तो इसलिए अगर IGST में हमारे माइनस पैसे हो और हमारे CGST और SGST में प्लस पैसे हो तो दोनों में से माइनस करने की हमें पर्मीशन गीवन है लेकिन आप पहले किस से करते हैं टोटली डिपेंड ओन यू तो मेरा priority रहेगा पहले CGST का काम करिए फिर किसका करिए यहाँ पे दो उत्तर हो सकते हैं बच्चों के कोई बच्चा बोले मेरा तो CGST बचा है 100 रुपे कोई बोले नहीं नहीं मेरा तो SGST बचा है 100 रुपे तो दोनों possible हो सकता है और 100 रुपे आपके बच रहें इट मीन्स आपका क्या होगा liability में चलाए एसिट्स में चला जाएगा 100 रुपे इस example के हिसाब से क्या जाएगा एसिट्स में 100 रुपे CGST या SGST SGST चला जाएगा 100 रुपे जितने live में बच्चे हैं भी जवाब दीजिएगा मैं amount example change करूंगा अगर यह चीज़े दिमाग में set हो जाती है तो फिर आसान हो जाएगा हमारे लिए मानलो यह कर दिया मैंने 1200 रुपे इसका मतलब यह हमारे पास प्लस का 200 और यह हमारे पास माइनस का अब क्या करे बताओ प्लस माइनस यहां से मैं माइनस करके चलना हूं जो बच्चे लेड जोइन हुए वो देख लेजेगा पहले हम क्या करेंगे दोस चार सो है तो हम पहले cgst से नौकाउफ मतलब के बराबर कर लेंगे तो अगर cgst से बराबर करेंगे तो 200 है ना अब 200 नेगेटिव भी बचे अभी भी 200 यह नेगेटिव है चलो इससे cgst कट गया और cgst यहां से माइनस हो गया और हमारा बचा 0 अभी भी 200 रुपए माइनस में खड़ा आईए अब इसमें से भी माइनस 200 कर देंगे तो अब यह कितना बच गया यानि जी एस्टी की एंट्री कहीं भी बैलेंस शीट में नहीं दिखानी है कि समझे बात है चलो एक और एक्जांपल कि मान लो कि यह तेरा सु है कि अब यह बचा 200 यह बचा 200 यह बचा 500 और यह भी माइनस का कि तो पहले हम क्या करेंगे उस दो सो से लॉकव कर देगे फिर इस 210 में कायशे करें रुपए तो हम repente करने में कामियाब ओगे 123 साइड में दिखाना है बताओ किस नाम से दिखाएंग आओड पूट आउटपुट आई जी एस्टी आउटपुट आई जी एस्टी समझ रहे बात को चलो और भी देखते हैं इस वीडियो को आपको बार-बार क्योंकि मैं मिटा-मिटा के सामने करवा रहा हूं यह पॉसिबल नहीं कि हर एक्जामपल की अलग से स्लाइड बना लू फिर उसमें बहुत ज्यादा कॉंप्लिकेटिड हो जाएगा अपस अंडेस्टेंडिंग डेवलप कर रहे हैं चलिए मान लेते हैं पांसो तो यह भी पांसो होगा है ना और यह मान लेते हैं छे सो और यह छे सो अब ऐसे सिच्वेशन में पहले इनकी बात पताओ क्या होगा अब सब्सक्राइब में बताएं क्या ट्रीटमेंट करोगे विए सौर रुपे क्योंकि हमें लेना पांसो रुपे था इंपुट में और देना च्छे सुट है तो इसका मतलब सौ रुपिया बचा अब यह सौर कहा जाएगा लाइबलिटी में जाएगा किसके नाम से जाएगा है आउटपट CGST सो रुपे कहां जाएगा स्जी एस्ती में जाएगा किस नाम से जाएगा आॉटपट एस जी एस टी यहां तक समझ में यानी यह भी सौ रुपे माइनस में आगे आप तो हमारा और यह भी माइनस हमें देना नहीं हो अब क्या होगा बताओ अब हमारे पास यह माइनस का सिंबल मत समझना एरो लगाया ठीक है अब हमारे पास सौ रुपए यहां पे प्लस में है फाइनल एंट्री आपने करनी है तो अब इसके केस के अंदर भाया यह सौ है तो पहले किस से इसको हम सेट अफ कर दें cgst यानि cgst और igst तो हो गए जीरो अभी स्टिल बच गए हैं सौ रुपए हैं कौन से बचे हैं सौ रुपए हैं कि अब बताओ इसे कहां ले जाएं इसे लाइब लीटी में ले जाएंगे sgst के नाम से कुछ आंसर ऐसे भी हो सकते हैं कि वह इससे सेट अफ कर दे और वह cgst तो इसमें कन्फ्यूज नहीं होना क्योंकि igst का नेचर है वह कहीं से भी सेट आफ हो सकता है ठीक है चलो एक्जामपल बदल दें अब बताओ क्या होगा अब हमारे पास जो बचेगा तो सो अब एंट्री नहीं हो कि ठीक है चलो और बदले एक्जामपल को अब बताओ क्या होगा अब क्या होगा हमारे थाइसो बचेगे सो इससे काट देंगे सो इससे काट देंगे अभी भी पचास पोजेटिव बच रहा है और पचास हैसेट्स में हम ले जाएगे समझ मैं ही बात आपको यहां तक सबको क्लियर है पॉइंट एक दम क्लियर ठीक है तो हम अगर देखें इसको कंक्लूड करें तो सर सी जी एस्टी सी जी एस्टी से होता है एस जी एस्टी से होता है लेकिन आई जी एस्टी कहीं से भी हो सकता है ठीक है न इस बात का आपको ध्यान रखना है पहले हम सी जी एस्टी एस्टी को मैच करेंगे फिर एस जी एस्टी को मैच करेंगे फिर एस जी एस्टी को मैच कर अब अगर IGST में कुछ बच रहा है तो उसको CGST SGST जिससे भी इच्छा उससे कर देंगे लेकिन हम प्रियोरिटी CGST लेके चलेगी ठीक है चलिए आपके सामने जो सवाल है ना इसी सवाल का मुझे आंसर देना आपके बुक का ही एक सवाल अभी हम इसके इसमें भी एडिजस्मेंट है इस पर हम नहीं जा रहे हैं अभी यहीं का सवाल पूसते हैं देखते हैं कौन बच्चा बताएगा मैं कर देता हूं यहां पर यहां पर कुछ आपको यह गीवन है इसी से मुझे जवाब देना बस चलिए इस से जवाब दीजिए जो एरो करा है मैंने आपके सामने दिख रहा होगा सिर्फ इतना जवाब दीजिए कि अगर यह डेटा हमें अभी लेबल हो तो हमें बैलेंस शीट में कितना और कहां और किस नाम से दिखाना है करिए कैलकुलेट कर देखते हैं हां नहीं आप बताईए सब एक बर देखिए जूम करना है लेजिए सब्सक्राइब कर देते हैं आपके लिए यह लेजिए जूम कर देते हैं और बताईए अब दिख रहा होगा आपको यह लेजिए जूम नहीं ऐसे नहीं अभी एक करके पूछेंगा रुख जाए पहले निकाल लो आप जितने बच्चे लाइव हैं सभी निकालें सभी अंसर लिखें क्रिष्णा आउटपुट क्या दस अजार आपने आउटपुट बता है बट प्रॉपर नाम लिखिए cgst, sgst, igst जितने बच्चे भी है खुशी जितने बच्चे भी है लाइव में सभी मुझे बता दें फटाफट से क्या आएगा अगर आपने अभी समझा है तो चाहें गलत बताएं लेकिन आंसर देने के बाद ही पता चले गया कर लिया नोट कर लिया निकाल लिया आप बताओ क्या आया है ने डेविटिंग नहीं आई आउटपुट और इंपुट में बताओ आउटपुट सी जी एस टी हजार और आउटपुट एस जी एस टी कितने हजार प्लस ताउटपुट बोला तो प्लस कैसे हुआ आउटपुट होगा इंपुट एक हजार और एंड आउटपुट एस जी एस टी एक हजार यह लाइबिलिटि में जाएगा अब बताओ सी जी एस टी और यह आपका सेम सेम है आपने दोनों आउटपुट आउटपुट बोल दिया आपका यह गड़बड हो गया थोड़ा सरबूत सी जी एस टी हजार हजार लेकिन इंपुट और आउटपुट क्रिशना दोनों अलग-अलग है चलिए एक बार हम भी चेक कर रह आउगता हूं जो पहले किया था कि क्या काम किया था सर पहले हम लिए ओसार पहले हम लिख लेते हैं अधर इंपुट is एंपुट सीजी स्टी ऑफ आइज़ी मैं य bisonen-it हम लिख लेता है ताकि हमारे लिए जानकारिक लिए असान हो ठीक है इधर आ गया हमारा सर इंपुट ठीक है अब चेक कर लेते हैं क्या क्या जानकारी है और पुट कर देते हैं कहता है आउटपुट इधर और कुट को कि यह tells दहने है इसके बाद देता है जार जबता मेन करना और तो इसके बाद input CGST 3000 है, इधर लिख देते हैं, इसके बाद input SGST 3000 है, इधर लिख देते हैं, अब net करते हैं, भई यह तो आ गया, तीन में से दो गए, 1000 प्लस का, और यह आ गया, 1000 माइनस का, तो यह चला जाएगा liability में, और यह होगा output, और यह चला जाएगा assets में, और यह होगा input, अब check कर लिए, किसका किसका क्या जवाब आया था, यही था, ठीक है, कैसे निकालेंगे clear है, अब चलिए इस पूरे सवाल को करेंगे, क्योंकि सिर्फ यह GST नहीं होगा, adjustment में भी GST होगा, तो हमें सारे GST को लेके add-on करके, फिर एक net amount निकालना पड़ेगा, ठीक है, यहा वापस चलते हैं, वही जहां से थे, आजाएं ही वापस, चलिए, अब मजे की बात, इसके सभी adjustment में भी GST included है, जैसे की salesman में है, और कहां कहां है, उपर है, काफी जगह मैं देख पा रहा हूँ, यहां पे GST है, हमने इस वाले GST को तो take care सीख लिया है, लेकिन अब adjustment वाले GST को कैसे हम संभालेंगे वो सीखना है, अगर यह भी सीख लेते हैं, तो बस खतम simple GST का concept ही खतम हो जाएगा, इससे ज़्यादा हमारे GST में कुछ है नहीं, ज्यादा detail में GST तो आप पढ़ोगे छटे semester में जाक तो चलिए इस सवाल को हम एक पेच पे ले जाएं, कोश्चर नंबर 17 कर रहे हैं आपकी किताब का, मैं इसे उपर कर देता हूँ, क्योंकि जितनी जानकारी चाहिए, उतनी लिख रहे हैं, कहां रखें इसको, चलो यहां GST के उपर रख देते हैं बस, इसके नीचे कुछ डिजिट्स हैं, जिसको आप किताब से बताईएगा क्या है, मैं थोड़ा कोशन को दिखने के लिए मैं ऐसे कर देता हूँ, कि भई इसके नीचे adjustment भी है, जनल एक्समेंस के नीचे की जानकरी आपने बताना है, तो चलिए, आईए, अकाउंट ड्रो कर ले हम, इधर पी एंडल बना लेते हैं, और एक balance sheet बना लें, ये लीजे, ये थोड़ा बड़ा रहेगा तो बड़िया रहेगा, amount, आगे लिखेंगे इसमें, ठीक है ना, चलिए सहाब इसको अगले page पे ले जाए जाए, ctrl c, और आजाए, और नेक्स्ट पेज पे और ctrl v, इसको बनाने जा रहे हम, प्रेडिंग और प्रॉपिट और लॉस अकाउंट, टेट पके रहे लिखियेगा, पर्टिकुलर, और दूसरे वाले को बनाते हैं, बैलिंग शीट, यह लाइवलिटी, और यह एसिट, ठीक है, जिनको थोड़ी वीजवल में दिक्कत होगी, कि मैं नीचे कर देता हूँ, बैलिंग शीट में, ज्यादा से ज्यादा काम अड़्जस्मेंट का होगा, इसलिए मैं अड़्जस्मेंट यहां बढ़ा कर देता हूँ, ठीक है, यह रहा अड़्जस्मेंट, आजाओ भाई, आजाओ, आजाओ, इसका काम ना के बराबर होगा, तो इसको चुपा दे, उपर लेड़ा, ठीक है, चलिए सर्थ, एक बार सबसे पहले ना, हमें अड़्जस्मेंट ध्यान देना पड़ेगा, कि किस किस पे क्या क्या पॉइंट है, ठीक है, सर्थ, सबसे पहले बात करता है, कॉस्ट ऑफ गुड्स इस स्टॉक, यानि क्लोजिंग स्टॉक, यह तो सिंपल है, कहता है हेमलता, हेमलता ने विड्रो किये गुड्स पांच हजार, और गुड्स यानि परचेस के उपर, उसके उपर जी एस्टी वाली भी बात कही जा रही है, इसको भी देख लेंगे यह क्या करना है, इसमें भी जी एस्टी का रूल नहीं है, यह चलो परचेस पर अर्जस्मेंट जादा बन रहा है, डेटर इंक्लूड बेड़ेट्स यह नॉर्मल आता है, क्रेडिटर इंक्लूड बैलेंस चार हजार रुपए, दा क्रेडिटर जयांत हिस हैंड भी सेटल अंडी बाइ 1,000, चलो यह भी हो जाएगा, सेल्स इंक्लूड वर्थ 15,000, इस पे भी जीएस्ट की बात कही जा रही है, प्रोविजन फॉर बैड़ेट्स सबसे लास्ट महीं बनेगा, डेप्रिशेशन लगाना है यह बेर सिंपल है, कमीशन दिया जाएगा 10% सेल्स एक्स्क्लूडिंग जीएस्ट, जीएस्टी हटाने के बाद पे आपको दिया जाएगा, ठीक है, चलिए, अब हम एक-एक करके हमारे माइंड में एक आइडिया लग गया, कि किस के लिए जगह छोड़नी है और किस के लिए नहीं छोड़नी, सबसे पहला पॉइंट है सेल्स, और सेल्स जो दिया जा रहे है चार लाक पंदर हजार, तो पाई साइड में सेल्स कितना है, एक बात हमेशा याद रखिएगा, जब कभी भी यह सेल्स लिखा होता है, तो सेल्स के अंदर GST का पैसा नहीं इंकलूड होता है, क्योंकि मान लो मैं 10 रुपे का बर्गर, अगर मैं 12 रुपे में बेच रहा हूं, तो मेरा सेल्स 10 रुपे माना जाएगा ना कि 12 रुपे माना जाएगा, इस बात का ध्यान रखना, क्योंकि simply आपने मैंने बोला था कि 10 रुपे माना जाएगा, तो जवाब है सर यह इंकलूड है, नहीं हुआ है, ठीक है, जवाब है इंकलूड नहीं हुआ है, इसके बात क्या है, यहां तक आपको सारी बाते समझ में आ गई है, और जो चीजे मैं बताता जाऊना, तो सबसे बड़े समस्य क्या होता है, हमें उन चीजों को नोटिंग कर लेना चाहिए, और समझ में रखना चाहिए, पीछे के चीज ऑ्टोमेटिकली इरेज होता जाता है, रहता तो है हमारे दिमाग में कि हां कुछ तो बताया था, लेकिन क्या बताया था वो दिमाग से निकल जाता है, तो इसलिए आप पहले से लिख करके और प्रैक्टिस जरूरी है, ये चप्टर मेरी तरफ से खतम हो जाए आपकी तरफ से खतम हो जाए लेकिन ये कोशिस रखना के हकते में दो दिन इस चप्टर की कोशिशन करने एक एक उठा के बस ताकि आपका पूरा रिकॉल रहे है मेमराइज तो आपका एक्जाम कहीं अच्छा जाएगा अब देखे ओ पचास अजार तो मैंने यहां लिखा ओपनिंग स्टॉक कैश इन हैंड कह रहा है तो यह तो एसेट्स में चला जाएगा तो यह पर्चेश भी है पर्चेश सबसे पहले है तीन लाख दस अजार इस पर खूब सारे अट्जस्मेंट है तीन लाख दस अजार अपिस के बाद था हमारा क्या कैशिन तो यह एसट्स में YEon दिखनी रहां लेकिन मैंने लिखा हुआ कि इतना है इकीस हो इसके बाद क्या है बताईये band एड़ बैंक है इसके बाद क्या है इसके बाद क्या है क्यापिटल की जगा लिख देते हैं 288 600 इसके बाद ड्रॉइंग है माइनस कर देते हैं ड्रॉइंग कितने हैं 4000 इसके बाद तो देखे चली कर देता है कर लिया कर लिया कर लिया कर लिया कर लिया को थोड़ाइदर कर देख तो प्रॉपरिट आया प्रेट एंड टेक्स पीडल का पार्ट है तो मैं मान के चल रहा हूं मेरा जी पीडल ट्रेडिंग यहां तक बन जाएगा और यहां तक बनने के बाद यहां पर टू क्या है रेट एंड टेक्स है ना कि सेलरी टू सेलरी 32 और पो स्टेज एंड टेलिग्रम इस पर था साय थे तो पोस्टेज स्टेशनरी एक ही होता है यहां पर अलग है चलो कोई बात में फिर तो नहीं है कितने है 11 11 1 10 बताते जाई यह थोड़ा जल्दी हो जाएगा इसके बाद कि सेल्स्मेन कमीशन यहां डालें गहिस ए विस सेल्समेन कि 3500 इसके बाद कि इंस और इस और इस अब इंस और इस पे धियान तकना है कि लाइफ तो नहीं है अगर लाइफ हुआ तो नहीं होगा इंस और इंस कितने नो हजार इसके बाद क्या चलिए भी यहां आ गया कि सत्रह हजार इसके बाद कि फर नीचर फर नीचर एसेट्स है इस पर है फर नीचर अमाउंट कि वाइस हजार अंदर लिख रहे हैं और कि प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी इस पर भी अड़्जस्मेंट है मैं अंदर ही लिखूंगा तीन हजार इसके बाद मोटर कार एसेट्स हैं मोटर कार अमाउंट अड़तालेस अजार इसके बाद बैड डेट्स तो यह तो पी एंडल में आ जाएगा यहां लिख देते हैं टू बैड डेट्स दो हजार इसके बाद डिसकाउंट अब डिसकाउंट चेक करिए डैबिड में है तो डैबिड में है यहां जाएगा डिसकाउंट कितने हैं चार हजार टू जर्नल एक्सपेंस जर्नल एक्सपेंस वह भी यहीं आएगा चलिए इसको थोड़ा उपर ले जाए नाम में क्या रखा है नाम तो हट जाता है तू जर्नल एक्सपेंस कितने चौदा हजार और क्यारीज इंड वर्ड तो यहां पर्चेस के बाद लाइन चोड़ते हैं थोड़ा यहां लिखते हैं क्यारीज और कितने का इसके बाद क्यारीज आउट वर्ड अच्छा केरिज आउट वर्ड चलिए इसके नीचे है एड़्जेस्मेंट के पीछे यह मैं दिखा भी देता हूं तो बच्चे सोचेंगे कहां से आ रहा ही चलिए कैरिज आउट वर्ड वर्ड आपको पता होना चाहिए कहां कौन सा जाता है एक्स्पेंस कितने हो गए बाइस हजार इसके बाद वेजिस यह हां जाएगा वेजिस टू वेजिस अमाउंट इसके बाद आउटस्टेंडिंग लाइबिलिटी फॉर एक्स्पेंस इस पे भी अड्जेस्मेंट है बताइए ग्यारा साथ अंदर रख रहे हैं इसको इसके बाद क्रेडिटर कितने है चालिस हजार इसके बाद फिर हमारा है डेटर डेटर है हमारा तो फिर क्रेडिटर कितना था चालिस तो अपने गलत करवा दिया है चालिस ठीक है ठीक है ठीक है डेटर है बिल्कुल अंदर लिख देते हैं क्रेडिटर पर भी है चलिए और आगे अब सीजी एस्टी का मामला हम सबसे लास्ट में टेक कियर करेंगे क्यों यही वाला नहीं आना इसमें तो हमें माइनस प्लस करके दिखाना है डारेक्ली ट्रैंसफर तो होगा नहीं तो हमेशा याद रखेगा सीजी एस्टी तो फाइनल जाता है हमारा इसको नहीं लिख सकते अब अर्जस्मेंट करके करते हैं फॉस्ट अर्जस्मेंट है अच्छा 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 इसा हम ठीक है चलिए ख्लोजिंग इस्टॉक दो जबाए जाएगा एक इधर लिख लिए हमने वाइद क्लोजिंग स्टॉक कितने रुपए एक पैंतारिस इसकी डबल एंट्री चले जाएगा बैलेंस शीट के एसेट में क्योंकि इसमें एप्रूबल वीसिस है डैट्स वाइए इसको हमें लिखना होगा अंदर वन फॉर्टी फाइव ठीक है और इसको थोड़ा नीचे लेकर चलते हैं क्योंकि सेल्स पे भी है एड्जस्मेंट चलिए बैलेंस शीट के एसेट में आ जाते हैं क्लोजिंग स्टॉक वन फॉर्टी फाइव है ना चलिए इसके बाद आ जाते हम आगे अगले एड्जस्मेंट पे कहता है हेमलता ने पांच हजार रुपए का गुट्स निकाल लिए और जिस पे पांच परसेंट सी जीस्ट एस जीस्ट लगा तो हेमलता ने जो ड्रॉइंग किया अब इसमें इंक्लूड नहीं है कहता गुट्स वर्थ यानि कीमत का ठीक है ना तो उसने पांच हजार का जो समान निकाला ड् ग्रॉइंग किया जब पांच हजार के अंदर वह सिजीोड और कौन ससफ है आप निकाला है तो समान निकालते टाइम पे याणि आपका परचेज निकाला जा रहा है तो परचेज के टाइम पे कौन सा GST होगा वो connects करना है आपको दिमाग में क्योंकि समान निकाला है खरीबते टाइम पे क्या लगता है और बेचते टाइम पे इनपूट लगता है तो एड़ कर देंगे इन्पूट क्या करेंगे एस जी एस टी अब कितने परसेंट है पांच परसेंट इच है तो धाइसो और धाइसो इसका मतलब जो ड्रॉइंग है ना वह ड्रॉइंग पच्पन सो माना जाएगा इक थैरा निकल के जा रहा है एक तरीके से proceeding, duż नहीं कर रहे हैं गडरा यह 55-6 की हो दो होगा,good और जो होगा वहां से भी माइनिस होगा और जी स्ञेश्किन जो होगा हम पहले- से मार्क कर लेते हैं कि यह वाला पॉइंट तो अभी रह जाएगा लेकिन आप दो एंट्री क्या करना है सबसे पहले ड्रॉइंग मानना है अपने ड्रॉइंग कितने का होगा पांच का नहीं है पच पन सो रुपए का होगा तो लेस कर दो गूट सी यूज और पर्चेस से जो मानना करोगे ना फाइनली तैट इस आप मानोगे पांच हजार लेखिन सरथ 500 रुपए और रह गये वो 500 रुबे माइनस किस से होगा आपका CGST से माइनस होगा और SGST से माइनस होगा इन्पुट वाले से ठीक है ना माइनस होगा यह भी ध्यान रखना क्योंकि यह यूज हो गया है तो मैं यहाँ पर माइनस का सिंबल लगा देता हूँ ठीक है ताकि याद रहे चलिए एक अर्जेस्मेंट कर पाए हम यहां पर अगला प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी एक्स्पेंस ग्यारा हजार रिलेटिंग टू नाइंटीन और ट्विंटी नाइंटीन और ट्विंटी का मतलब हमारा यह किस साल के लिए बनाया जा रहे है 21 के लिए यानि कभी पुराना ग्यारा हजार था अकाउंटिंग यह हैड नौट बिन प्रोवाइड़ इन दा इयर इन दैट इयर मतलब बहिए ग्यारा हजार का किसी को पैसे देने रहे होंगे मैंने इसकी अकाउंटिंग भी नहीं कर रखी है और मैंने पेमिंट इस साल कर दिया है ठीक है जब आप इस साल पेमिंट करोगे और आपने डेबिट क्या कर दिया है यहां पर बट वेयर पेड दिस यह पाई डेबिटिंग आउट्सेंडिंग लाइबलेटी तो सर जब आपने पहले रिकॉर्ड ही नहीं किया था देखो क्या कहता है प्रिंटिंग एस्टेशनरी ग्यारा हजार रुपए रिलेटिंग टू दो हजार उन्निस भीस अकाउंटिंग इयर हैड नौट बिन प्रॉइड उस साल नहीं हो हैं किमा किस या वाड़ियर है वो कम हो जाएगा तो मैं बैंक से Ż इसको अंदर रख लेते हैं पहले पेड कर देते हा पहीं से भी दिखो केश बैंक बोला नहीं Cherry बोला है पैड बोला उसibenовых आपको तो understanding develop करना भाई यह बोला ऐसा है तो ऐसा करेंगे हमारी मर्दी मेरा मन करता मैं कैश में से कर दिता लेकिन कम पैसा था इसलिए मैं बैंक पर जा रहा हूं कितना था था हमारा अंग मैं के श्च्रेशनरी एक्स्पेंस 11000 चलिए और यहां पर प्रिंटिंग स्टेशनरी हमारा 3000 इससे कोई ना देना नहीं तो सर आपने इसको पेमिंट किया यह थो पेमिंट हो गया और आपको एक काम करना होगया आब क्यूंकि यह ही था सबसे पहले बताओ यह मैंने क्या कर दिया ठीक है पेमिन्ट हो गया तो यह नहीं करना कहता है कि debit to the outstanding liability तो ठीक है भाई डेविट हमने outstanding liability कर दिया था यानि हमने liability को माइनस कर दिया था provide but were paid in this year by debiting outstanding liability ठीक है कहता है कि outstanding liability से debit करो यानि आपका इसमें से माइनस करो यह वो दिखाया हुआ है that is आपने क्या कर दिया है paid कर दिया है यहां से ग्यारा हजार माइनस करो और इसको जीरो दिखाया कि देखे गलती से नहीं किया और आगे देखो पढ़ो कहता है प्रिंटिंग इस्टेशनरी 11,000 नहीं पेमिंट किया था बर पेड दिस यह एंड विया बाइद देटिंग आउटसेंदिंग लिएटि बोलता है पेमिंट करो आउटसेंदिंग लिएबिलिटी को डैबिट करके करो ठीक है कि लिए रहे हैं इसर बोट जीस्टी सीजीस्टी ओके अभी चेक करेंगे देखना कैलकुलेशन तो ये वाला पॉइंट समझ में आ है एक एक अजस्मेंट में बताता जा रहा हूं आप अच्छे से देख लिए बहले एक कोश्चन हो लेकिन क्लियर तो हो क्योंकि मैं एक ही कोश्चन कराऊंगा जीएस्टी बाके सारे होंबग में देदूंगा फिर फटा फटा आपने ही करने होंगे हो क्लियर है अगले पॉइंट पर चले यानि साहब यह भी हो गया यह भी हो गया यह भी हो गया परचेज इंक्लूट 10,000 फरनीचर तो परचेज इंक्लूट फरनीचर 10,000 है अब हमें क्या करना होगा एड करना होगा पह चलो जी ये भी हो गया डेटर इंक्लूड पांच हजार रुपए बेड़िट्स तो डेटर में से माइनस करेंगे बेड़िट्स पांच हजार और दूसरा कहां चला जाएगा पी एंडेल के डेविट में क्योंकि एड़िस्मेंट में है तो या प्रेंटिंग इस्टेशनरी पे कोई बात बनी नहीं और इसको भी उठाके ले चलते हैं बहारी आ जाएए सर ये भी हो गया जरीना को इसने चार हजार रुपै इंक्लूड है और एक हजार पेमिंट करने के बाद जरीना का हिसाब किताब खतम हो गया तो यहां हमारा हो जाता है फाइदा चार हजार देना था जरीना को लेकिन हजार में ही वो मान गई तो ऐसे सिच्वेशन में क्या होगा हजार का तो सबसे पहले तो भाई यह मान गई है तो इसको हम पहले हजार पैसे दे कर रफा देफा करें तो यह लोग पेड़ कर देते हैं हाँ पर चलिए पेड़ कर दे माइनस जरीन हजार अब यहां तो कुछ भी नहीं बचा भाई साब अब जरीना को पेड़ कर दिया अब लाइबलिटी मेरी पूरी माइनस होने वाली है चार हजार की तो माइनस पेड़ जरीना अब पेड़ गल्त वर्ड हो गया वैसे सेटल लिख दो माइनस सेटल कितने का चार हजार इसकी वज़े से फाइदा हो गया कितने का तो बाई सेटल लाइबलिटी कितने का तीन हजार और ब्रैकेट में लिखना जाटो जरीना समझे एड़ेस्मेंट क्लियर यहां तक बताओ कोई डाउट अगले पॉइंट में यह भी होगी है सर दीरे दीरे देखो कितने जल देल दी खतम हो रहा है सेल्स इंक्लूड गुड्स पंद्रह हजार रुपए सेंट किसोर अप्रूबल बेसिस अंसोल इकत्तिस मार्च दा कॉस्ट दस हजार मजे की बात है इसमें दोनों चीज़े दे रही ठीक है न अब सेल्स में पंद्रह हजार जुड़ा हुआ है और कॉस्ट में दस हजार दी हमारा सेल्स था पंद्रह हजार इसमें सेल्स में कभी भी जगर सेल्स में जुड़ा हुआ है तो क्या जिसके अंदर इंक्लूड होगा जवाब है नहीं होगा सर और पर्चेज जिसको हमने किया था डैट इस कितने का क्या है है कितने का दस हजार के आज कि इसकी कॉस कितनी थी दस हजार rouλα तो जब दस अजार की कॉस्ट रही होगी तो अब करेंगे क्या बहुत सिंपल सी बात है अब इस पर जी लगरा होगा तो जब हमने बेचा होगा सेल करके तो जीस्टी लगा करके बेचा होगा लगा करके प yep तो इसमें प्लस कर रहा होगा हमने बेश्टे टाइम पर आउट कुट सीजी एस्टी और प्लस किया होगा आउट पूट कि एस जी एस्टी ठीक है कितने 700 और मैंने बोला होगा भाई तो 16500 मिर को देगा ठीक है और परचेज भी किया होगा तो मैंने इसके अंदर इंपूट cgst और इंपूट sgst करा होगा that is 500 और 500 यानि ये समान जो मैं खरीद के लाया होगा तो मेरा 11000 का रहा होगा अब देखो मैं दोनों को separate separate सोचना है मैं अब सबसे पहले हम इसकी बात कर देते हैं दो जगह से माइनस होता है सेलिंग प्राइस से माइनस तो सेलिंग प्राइस से सेल्स का अमाउंट माइनस होगा तो देटेज हमारा आ गया सेलिंग प्राइस पे लो जी लो selling price से माइनस कर देते हैं sales on approval basis कितने रुपे दूसरा debtor से माइनस लेकिन debtor से माइनस करेंगे तो जब मैंने उससे पैसे लेने होंगे debtor बनाया होगा तो कितना बनाया होगा खुद सोच के बताओ सहाब debtor मेरा बना होगा 16500 का अब बर्गर वाला जब आपको समान बेचता है उधार बेच रहा है 10 रुपे का समान 12 रुपे टेक्स लगा के तो आपको 12 रुपे खाता में लिखेगा बहिया मुझे तुमसे 12 लेने हैं तो debtor में GST के साथ जुड़के होगा सोचो है ना तो अब हमें debtor में से जो माइनस करना होगा that is कितना माइनस करना होगा कहां गया debtor माइनस में sales approval basis कितने 16,500 अब यह amount बच गया हमारा क्या बच गया हमारा GST वाला amount यूए टेक्स में से माइनस हो गया और यह sales में से माइनस हो गया का नहीं है कि यह रह गया ओंभी नहीं इसको किस से माइनस करेंगे का अमांट पड़ा हुआ है नो सवाले से सर आउट्पंट और इन्पुट वहाँ पे देखेंगे ठीक है ना अभी और पहले पड़ा हुआ है और आप फिर करें है ठेक है अब इदेर आ जाते हैं सर्या परचेस से मंईंस हो जाए और इन स्टौक मेंrict ऐड़ से तो ऊगलोजिंग इस स्टौक विधाउट जी क्योंद दिखाते हमेशा तो दस हजार हया क्लोजिंग स्टॉक में दस अजार एड करते हैं सेल्स ओन अप्रूबल दस अजार इसके बाद यहां पे भी एड हो जाएगा सेल्स ओन अप्रूबल दस अजार अब जो यह टेक्स बच गया है हमारा इस टेक्स को हम जी एस्टी में करेंगे मतलब अभी देखेंगे फाइनल क्या निकलता है कंक्लूजिंग तब मैं लेकर जाओं तो समझाओंगा अभी नहीं एक इसाथ सामने लिख दूँगा और सारा करता हूँ ठीक है बताओ कुछ बोल रहे थे अच्छा दस अजार है चलो ठीक है चलो जी यह भी हो गया जी एस्टी वाले पार्ट यहां भी पेंडिंग और वहां भी पेंडिंग क्योंकि उसे नेट करके करना होगा प्रोविजन फॉर बेड़ेट्स फाइफ पॉरसेंट उन संड्री डेटर तो भईया डेटर के उपर प्रोविजन बनाई है डेटर के उपर प्रोविजन बनाई है डेटर है कितना एक लाख पांच हजार सोला पांसो और एक लाख माइनस पांच हजार माइनस सोला पांसो सेवेंटी एट आ रहा है मेरा तो माइनस क्या कर दें पी एफटी कितने परसेंट पांच यह 4925 कि इसको यह माइनस कर देते हैं चोहत्तर पांसो पिशत्तर है तो आ जाते हैं इसकी डबल एंट्री 4925 की चलिए सर यह भी हो गया यह लो डेप्रीशेशन फरनीचर पे 10 परसेंट लगा दो मोटर पे 20 परसेंट लगा दो तो मोटर पे 20 परसेंट डेप्रीशेशन देट इस देप्रीशेशन 32 तो यह 96 और प्लस 32 डेप्रीशेशन मैं खट्टा दिखा रहा हूं 12800 जगह नहीं है इसलिए तो डेप 96 प्लस 32 तो बाराइट सो ठीक है चलिए आगया जाएगे लास्ट एजस्मेंट कहता है सेल्समें को कमीशन देना है एंटाइड कमीशन 10 परसेंट ऑन टोटल सेल एक्स्क्लूडिंग जी एस्टी यह निस सेल्स पे 10 परसेंट कमीशन मिलेगा तो भाईया मेरा सेल कितने का है चेक करो सेल चार लाग का सेल है क्योंकि पंदरा हजार तो भिका ही नहीं न तो सेल कितना कहलेगा चार और चार लाग पे कितना कमीशन मांग रहा है वो टैन परसेंट ठीक है तो चार लाग पे टैन परसेंट इस चालिस हजार इसको कमीशन देना है तो कमीशन की दो जगए एंट्री एक आजाएगा यहां पे कमीशन कितना हो गया चार लाग पे चालिस दूसरा लाइबलिटी में आ जाएगा सेल्स कमीशन पेमेंट किया नहीं अभी हमने तो देखो सारे अज्जस्मेंट कर लिए आप बस एक काम रहेगे हमारा जीस्ट का कि बताइए यहां तक अगर कोई दिक्कत है आपको तो आप पूस्ट सकते हैं नहीं तो फिर हम आगे बढ़ जाएं कहां से जीस्टी नहीं होगा अब जो वह हजार है ना वह हजार को हम अभी सेट अफ करेंगे अब लिखा हुए अजिस्मेंट में नहीं अप रूब हुआ कि आगे देखो हां तो यह अन्सोल्ड ही रह गया जो कि था इतने का दा गुट्स वर गुड़ इंवोईस जीएस्टी यह है तो किसो अपरूब है अभी तक अपरूबल नहीं मिला तो जंशन भी ले लेंगे के अपरूबल नहीं हुआ तो सेलसर अपरूबल ही ठीक है बढ़ जाएं आगे कोई दिक्कत नहीं है ठीक है आगे बढ़ जाये चलिए सर आगे बढ़ जाते हैं अब GST की बात करते हैं अब GST को थोड़ी सी बाते समझेगा मैं पहले वो बना लेता हूं है ना, वो मेरे लिए मुझे थोड़ा साथान लगता है समझाने में बागी आप जैसे मर्धी केल्कूलीशन करिए वह आपके इच्छा है पहले मैं लिख लेता हूँ इन्पुट वाला ना है सी जी स्थी एस जी स्टी आइजिस्ट आंक यहां चाहला कि है नहीं लेकिन लिख लेते हैं है चलिए साहव यहां जाएगा हमारा आउट पूट यह लिख लिए ठीक है सबसे पहले हम ट्राइल बैलेंस वाले बूद नमूलत यह लिख लिए पूद को फिर हम डश्मेंट में यह यह कर नहीं है उसको पूर्भ हमें सब्से पहले क्या दे रख्या है यह यह दे रख्याथा ढृत वहें और यह दे रख्याथा घड़ क обязli थीक है अब आगे मुद्ध की बात आते हैं अब देखे ड्रॉइंग है तो ड्रॉइंग यानि जब कभी भी बिजनस से समान लेके जाओगे तो एक तरीके से यह माना जाता है कि समान भिका है पर्चेस कम हुआ है अब आपने पर्चेस के उपर इंपुट लगाया था क्या इस पैसे का आप सरकार से वापसी लोगे जब आपने यूज कर लिया तो क्योंकि लास्ट यूजर्स कभी भी जी एस्टी को क्लीम नहीं गरता समझना बात अब जैसे मान लो बर्गर के मैं एक्जामपल लेता हूं दस रुपए का बर्गर था दो रुपए टेक्स लगा बारा रुपए का मैंने इसको कंस्यूम कर लिया यह कस्टमर ने यूज कर या खा लिया, अब जो customer 12 रुपए है, क्या आपने जीवन में कभी कोसिस कराए, कि 20 रुपए सरकार से जाके मांग लू, चिफ के packet लिये हैं आपने, चिफ में inclusive tax होता है, कभी सोचा है, कि इसके tax सारे निकालके सरकार से ले लेंगे, हम जाके नहीं कि लास्ट एंड यूजर होता है वो सरकार से नहीं मांग सकता वो तो उसका देना ही देना पड़ता है तो एक तरीके से यहांपर इंपूट GST में जो हमारे पास दिख रहा होगा ये पैसा तो मैं सरकार से ले ही नहीं सकता क्योंकि ये मैंने खुदी यूज कर लिया है तो इसका मतलब जो हमारा input GST दिखा रहा होगा वो ज़ादा होगा क्योंकि ये जुड़के होगा तो हमें input GST को ठीक करने की अवश्कता है और यहां से हमें धाई सो माइनस करने की अवश्कता है कितने ये था ही नहीं हमारा कवे क्योंकि हमने इसको यूज कर लिया धाई सो यानि input GST अब इतना बचा हुआ है हमारा अब थोड़ा सा entry भी दिमाग में घुमाओ हमने क्या करा था माइनस किया था purchase से कितना अब debit credit वा दिमाग लगा परचेश ने माइनस कितना किया इंचे कितना माइनस किया ऑचेश से माइनस करने का मतलब credit और capital से माइनस करने का मतलब debit आपने एक जगह 5000 रुपए क्रेडिट कर रखा है लेकिन आपने debit कर रखा है 500 रुपए इसका मतलब आपका credit तो 5000 हुआ लेकिन debit 500 रुपए और आपको credit करना बाकी है और 500 रुपए credit करने का मतलब मैंने अब यहां देखो यह क्या था हमारा assets, assets में minus करने को क्या बोलते हैं तो यहां से भी मैंने 500 रुपए देखो अलग-अलग जगह से credit कर दिया है पताई है ड्राइंग होगा तो नहीं देखो GST अगर uses हो गया है last user है end user है ऐसा ही मालो purchase return होता suppose करो तो purchase return होता तो जो हम input लेके बैठे हुए हैं वो input तो हमारा होता ही निए क्योंकि purchase return में समान खरीदा तो input बन गया और समान वापस कराई तो input वापस भीज दोनों उसको या सरिफ goods भीज होगा बोलोकर नहीं input मैं रख लेता हूं ऐसा तो होगा नि हमें गोनों देना होगा सेम पर्चेस तो हमारे goods तो माइनस हो गया लेकिन उसको हम जब तक नहीं बेचेंगे तब तक तो input हमारा पड़ा होगा तो वह input हमारे input liability में पड़ा होगा और वह input हम कभी output करेंगे निक्योंकि हमने goods को खुद ही उसकर लिया है तो वहां input से हटा दीजे क्योंकि यह आपका जीस्ट लास्ट यूजर वाला कंसन था अब सेल्स और अप्रूवल बिस्स पर सोचें मैंने बेचा मैंने अपने और input में जूड दिया होगा कि मेरा यह आएगा और इंपुट में से मैंने क्या करा होगा घटा दिया होगा कि यह तो विंहां तो अगर मैंने बेचा समानhh , यह रहा सामने मैंने बेचा , तो मैंने Amait , जोड दिया होगा , तो इसका मतलब यह Output में तो अब होगा ही नहीं क्योंकि बिखा ही नहीं है , तो हमें क्या करना चाहिए , यहासे से भी Title कर देना है । से कितने और यहां से भी माइनस कर देने चीए कितने और लेकिन वो समान मैंने जब बेचा तो मैंने इन्पुट को भी ख़त्म कर दिया होगा कि भाई बिग गया तो चलो सेटल होगे लेकिन वो इन्पुट वापसी आ गया आपके पास रिटन होगे तो अब हमें यह लॉजिक लगाईए अब अकाउंटिंग पर ठीक है ना चलो यह तो मैंने वैसे बताया जो कि होना चाहिए अब अकाउंटिंग में लॉजिक लगाईए से कितना माइनस किया था 15,000 यानि debit हो गया 15,000 और debtor से कितना minus किया था तो यानि credit हो गया कितना 16,500 यानि हमें debit और करना बाकी है कितना debit करना बाकी है 1500 तो देखो मैंने यहाँ पे liability में minus किया तो हो गया debit और यहाँ भी minus किया तो हो गया debit यहांइ कर दिया नहीं हमें इस थीक चल रहेया औरzähl से लिए थीक चल एदि शेम ऐसे आप आजए इस पर हमने परफिस्स कितना मैंने किया या नि क्रेडिट कर दिया फच्च थे 10 ख़ार और लेकिन आपने स्टॉक मेंसे भी कितना यह 500 रुपय का हमारे क्या था इन्पुट जी एस्टी तो इन्पुट जी एस्टी हमने एक जखा क्या कर दिया 500 कर दिया प्लस कर दिया है और यह कि यह अग्या करा जब हमारे यह सीजेश्टी खतम होगा कि इसको ऐसे गरते हैं तो नेट कर देते हैं हम यहां से हटा देते हैं इसको क्योंकि इसका इंपेक्ट तो हुआ ही नहीं अभी समझ लेंगे रुक जाओं कि पहले हम टूटलिंग कर लेते हैं इसको यह कितना गया 32 और यह भी कितना हो गया अच्छा कि आएगा यह कितने 27.50 और यह 20 और यह आग्या 27 40 यह आ गया 1000 और यह आग्या ओझेओं अब आया जाते हैं नेट कर ने के लिए यह हमारा पॉजिटिव और ये नेगेटिव यानी हमारे यह पॉजिटिव बच गया अब कल इसको मैंने दिखाय नहीं अभी बात करेंगे क्यों नहीं दिखाया leş mij चलिए यह पॉजिर्टी पॉजिटे में रह जाता हमारे पास कितना ai будर जो और यह positive और यह negative पान सो चेक करो एक बार पंदरा सो किसमें आ गया फाइनल आंसर में चेक कर लो आप चाहिए कितना आ गया पंदरा सो रुपय हमारे कहां आ गया एसेट्स में और पान सो आ गया आउटपूट में ठीक है अब देखो इस वाले को हमने क्यों नहीं किया और मैं बूल रहा हूँ मैंने इस वाले को कर भी दिया है यहां इसको ऐसा कर देते हैं यहां confusion create ना हो यहां पे हम purchase में सिर्फ और सिर्फ आपके लिए क्योंकि confuse ना हो जीएस्टी नहीं एड़ करेंगे सिर्फ गुट्स दोनों जगह माइनस हो जाएगा यहां से आपका कहां से माइनस हो जाएगा कि परचेश से आप इतना याद रखिएगा और माइनस हो जाएगा इस टोनों जगह से नहीं एड़ होगा दोनों जगह अपने गलत बता दिया एक लोजिंग स्टॉक में यहां भी यहां भी यह रखना है ठीक है ना मैं कुछ जीएस्टी के यह भी बता दूँँगा जैसे ट्रॉइंग वाले जीएस्टी कहां कहां जाएगा एक ऐसे भी चा 500 तो हम बैलेंश शीट पे जाएंगे अब और बैलेंश शीट पे तो भड़ दी जाए हमारी तॉट कि सबसे पहले यहां पर लिखना है इनपुट जीएस्टी कि कि कितने रुपे कि पंद्रा सो और यहां पर लिखेंगे आउट्पुट कितने था ठीक है अब बस टोटलिंग का प्रोसेस कोई और अजस्मेंट नहीं रहा देख लिजिए आप यहां पर जीएस्टी का कोई मुद्दा ही नहीं था एक्सक्लूडिंग जीएस्टी वस वर्ड लगा दिया था डराने के लिए और कोई मुद्दा नहीं था ठीक है चली आ जाईए इस पर फटा फट से टोटलिंग करेंगे और अब बताते जाईएगा इसमें से दोनों माइनस हो गया तीन दस में से तीन और पांच दो पिच् पन हजार और इधर भी पांच पच्पन क्या रहा है बताओ जीपी जीपी आगया एकसी और बाई साइड में आगया जीपी एकसी अब यहां पे कुछ ऐसे करना नहीं है नीचे चलते हैं कि यह आगया 183 और यह भी आगया 183 अब एनपी क्या आगया बता हुआ है क्यालकुलेट किया देखके बता रहा है ने क्यालकुलेट करना है वाई गलत भी तो सकते हैं कि यह तो नहीं आ रहा है एक बार चेक करो दो हजार पाँच हजार बत्तेस अजार ग्यारा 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 पांसो पैंगतेस अजार नो हजार कि यह नहीं आ रहा है अच्छा चालिस यह मानिस करना है न लॉस आ रहा है हां तो कि यह बत्तीस अजार रही है न देखना एक पर कहीं बत्तिस सो कहीं अमाउंट और यह कि चालिस तो यह रहा यह अच्छा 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 हमारा सेल्स कमीशन टोटल कितना निकला था कि सेल्समें एंटायड कमीशन था हमारा दस परसंट यह थोड़ा एरर हो गया सार हमारा पहले भी तो था सेल्स कमीशन तो इसको कुछ ऐसे दिखा देंगे 35 पहले था है न और प्लस चालिस टूटल हो रहे थे न तो तो पांच आउट्सेंडिंग तो टूटल कितने आ गए चालिस और यहां पर भी आउट्सेंडिंग आ जाएगा पांच अभी भी देखो क्या रहे गया इंस ठीक है सत्रह हजार एडविटीज में सत्रह ही है न क्योंकि बड़े-बड़े अमाउंट ज्यादा दिख रहे है मुझे डेप्रीशेशन देखो दो हजार माइनस पांच हजार माइनस बत्तिस हजार सेलरी डन पोस्टेज गैरा पांसो चालिस हजार नो हजार सत्रह हजार तीन हजार पांच हजार चार हजार चौदा हजार और यह बाइस हजार है काटेज आउटवर्ड और 749 और 22,00 और 800 प्रॉफिट कितना था नेट प्रॉफिट 1775 आ रहा है नेट प्रॉफिट क्या है ठीक है नेट प्रॉफिट आगया 1775 ठीक है यही आए चलिए आ जाते है एड नेट प्रॉफिट 1775 प्लस 288600 माइनस में 9500 यह 280 प्लस चालिस पांच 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 और यह आ जाएगा हमारा 362, 375 362, 375 S8CH 0 28, 600 38, 400 35 35 और क्या रह गया? 312 यह माइनस प्लस चेक करो एक बार 88 पीचाट यह गलत लग रहा है मुझे यह तो ठीक है यह 11-0 हो गया क्रेडिटर हमारा ठीक है 36 सेल्समें अच्छा सेल्समें कमीशन हमने 40 लिख दिया नहीं जबकि 5000 लिखे चुके हैं तो माइनस का का 322 375 प्रेडिटर कितना है यह सेटल्मेंट कितने का हुआ था तीन का हुआ था चार का हुआ था बुक में क्या है आपका अरे इधर देख लो लिखने दो पी 322 अब इसको टोटल कर लेते हैं माइनस एक के सो अभी पता चल जाएगा कुछ एडजेस्मेंट वह एक साथ कर देते हैं न 3 3 3400 इक पच्पन पैंद इस पचा सथा अथा थास था प्याँ जादा कि इस चार्ज कि इस चार्ज कोई प्रिपेट वगर भी था गया कोई एसेट्स रहे गया माइनस करना जी एस्टी हो गया यह हो गया एक फ़र चेक करो कोई एसेट्स तो नहीं रहे गया माइनस लिखना यह माइनस करना देखो फटा फटा अब हाँ वही बारह दर वही तुम्हें देख रहा हूं क्या है कैसेट बैंक बारह माइनस निवा पेमेंट जो किया हमने और कहीं दिखा रखाओ देखो लाइबलेटी में दिखा रखाओ पारा जाए इन्होंने यहां से नहीं तो यहां सट्ल मार रहा हो ना है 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 हुआ यह1 थाल हुआ अ है है तो बात वही हो कि मैंने इधर कर दिया उसने किससे माइनस कर दिया एक हजार और होगा ना देखा तो 37 क्रेड़र में से माइनस कर रखा है जो हमारा 36 आ रहा है कि माइनस नहीं किया होगा प्लस किया होगा इन्हों अट्रेश कि माइनस कर दो होगा इन्हों कि तीन बारा थीन सो पिचतर है ना कि क्योंकि हम डबिड लेकर चल रहे हैं बारा हजार हमने माइनस किया कि क्रेडिट किया है कि पहले से यह था ना हमारे पास 11000 ट्राइल बेलेंस में आउट्सेंडिंग लाइबिलिटी था 11000 पहले से कि हैं तो है ना ट्राइल की बात कर रहा हूं है तो आए गाई विदाउट ट्राइल के कैसे कर सकते हैं कि तो हमने इसको जिरो कर दिया वहां से माइनस चाहर तीन हजार तो हमारा यह सीरो बच गिया थे लाइए तो हमने यह क्याना जब्लों काया थे यहार अप्राइए तो नोधर प्लाइए यहार प्लाइए तो नोधर प्लाइए तेल कोई अपर यहार दिखें आपको आप इसको एकपन नोधर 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 नियुक्न थे यहां करो में झूण के बता दिए तो कहां पर क्या रहेगा को कम अ रहा है इसे टॉट में ठीक है उसको चेक कर लेते हैं आप अब इसको एक वर नोट इन ये जैसे भी गुछ दो मिनिट दो मैं आपको इसमें न बता देता हूं क्या चीजे हम कहां भूल गए हैं एक वार क्योंकि अमाउंट सारा आपने भूला था कि अब पहले यह देखो यहां पर आउटस्टेंडिंग एक्सपेंस न डेबिड में था बुक में देखो गलती क्या कर यह आउटस्टेंडिंग एक्स लायबिटी फॉर एक्सपेंस हमने आउटस्टेंडिंग तो देख लिया लेकिन यह है डेबिड में साइड ने देखा तो यह भी तो गलती हो गई न यही तो 22,000 रोग यह जिसे हमें डेबिड लिखना चाहिए ह ठीक है न तो जो आपका एरर है मैं बता देता हूं क्या एरर है यह डेबिड में था तो यहां पर भी नहीं आएगा यह क्योंकि पेमेंट की बात ही नहीं होगी यहां पर आ जाएगा आपका ग्यारा समझे आपने सिर्फ आउटसेंडिंग चेक कर लिया लेकिन यह नहीं चेक कर आब इसको कैसे दिखाना होगा हमें दिखाना थे इसे आउटसेंडिंग एक्सपेंस 11,000 और माइनस यहीं पर कर दो यह पेड भी हो गया 11,000 और यह आगया 0 हमारा ठीक है या क्यूंकि यह डेविट दे रखा है पिछले साल का खर्चा है और पिछले साल मैंने अगर खर्चा नहीं दिखाया तो कहीं न कहीं पिछले साल का प्रॉफिट बढ़के आया होगा और माइनस कर दिया स्रिफ और 11,000 रुपए क्योंकि यह पिछले साल का था तो माइनस आउट स्टेंडिंग एक्सपेंस डेविट था भी 11,000 और हेर यहां पर आ जाता है हमारा समझे क्या एरर था 288,600 4,000 288,600 माइनस 11,000 माइनस 95,000 प्लस 17,000 तो आपने डेविट ग्रेडिर भी चेक करना है देखो 26 98 75 प्लस 36,000 प्लस 5,000 प्लस 500 यह आगया 3,11 बुक में क्या था 12,000 रुपे वो अलग लेके चल रहे हैं कोई दिक्कत नहीं 3,11, 375 ठीक है बुक वाले ने इस 1000 रुपे को जरीन को पेड़ किया है न वो पेड़ ना दिखा के बाद में दे देंगे यह लिखा है अगर हम बाद में दे देंगे तो एक्चॉल तो 3000 ही माइनस हुआ 1000 नहीं कोई नोट नहीं यहाँ पर बोल दिया सटल है तो नोट डालना चाहते कर दिया हम यह मान के चलता है पेडमिंट करके सेटल हो गया है वुक वाले मान अभी सटल हुआ है पेडमिंट बाद में करेंगे तो चलिए और यहाँ पर भी आगे आपका तीन ग्यारा ग्यारा तीन सो पुच्छता चल गए यह हो गया हमारे ड़न दिखा दे एक पेज़ पे सारा आ गया वह भी दिखाते है इतने लॉंग कोश्चन प्रेक्टिस के बाद ही हो पाएगा देखो करना तो पड़ेगा 20 नंबर का कुश्चन आएगा फाइनल अकाउंट का उपर इनफेक्ट सबसे ची बात देखो नोपर ने टॉपिक भी डाल दिया है और बैलिंशिट में जितने जी एस्टी वाले कोश्चन है तो हमारा जी एस्टी का टॉपिक हो जाता है खतम आपके डाउट रहते हैं जी एस्टी में तो डेफिनेटली हम डाउट को लेंगे लेकिन फिर भी हम कर लेंगे उसको पीपी को देखो यह जो बहुत चोटे-चोटे दिख रहे होंगे इसलिए मैं रिकमेंडेशन करता हूं कि भुक रखें अपने पास ताकि इजी हो क्योंकि मैं यहां दिखाऊंगा हाँ दूसरे बागी चोटे-चोटे कोश्चन सब झाल